इसके साथ ही एक पोस्ट है जो कि व्हाट्सएप एंड Twitter पे बहुत ही वायरल हो रही है कि HDFC Bank का जो टोटल वेटेज होगा bank nifty में वो 52.40 परसेंट का होगा। एंड अगर आईसीआईसीआई बैंक का जो वेट है उसको भी अगर हम मिला लें तो टोटल 75 परसेंट का वेटेज सिर्फ इन दो स्टॉक्स के पास हो जाएगा। बट ऐसा बिल्कुल भी सच नहीं है। ये जो पोस्ट आपके सामने वायरल हो रही है ये फेक है। इसके बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, welcome back with the new video. दोस्तों कल यानी कि 13 जुलाई से निफ्टी एंड bank nifty में काफी कुछ चेंजेस होने वाले हैं। जो चेंज हो रहा है वो एचडीएफसी ग्रुप की वजह से हो रहा है, क्योंकि आप सभी ने सुना ही होगा कि HDFC and HDFC bank ये दोनों कंबाइन हो चुके हैं एंड जिस किसी के पास भी एचडीएफसी के शेयर्स थे उनको HDFC Bank के शेयर्स मिल चुके होंगे। तो कुल मिला के जो HDFC Bank है वो बहुत ही बड़ा बैंक बन चुका है। एंड हमारा जो इंडेक्स है, निफ्टी हो चाहे bank nifty हो, दोनों ही इंडेक्सेस में जो HDFC Bank है उसका परसेंटेज, उसका जो वेट है ना, वो काफी ज्यादा है। तो nifty 50 में अभी तक तो रिलायंस इंडस्ट्रीज का वेटेज ज्यादा था, लेकिन कल से 13 तारीख से आपको एचडीएफसी का जो शेयर है वो शेयर मार्केट पे देखने को नहीं मिलेगा, आपको HDFC Bank केवल देखने को मिलेगा। एंड रिलायंस इंडस्ट्रीज की जगह जो नंबर वन पे अभी आ चुका है वो है HDFC Bank. तो अभी कल से यानी कि 13 जुलाई से nifty 50 के अंदर HDFC Bank का हाईएस्ट वेटेज हो जाएगा एंड एचडीएफसी को जो रिप्लेस कर रहा है वो है एलटीआई माइंडट्री, यानी कि माइंडट्री का स्टॉक अभी nifty 50 में आ जाएगा। एंड HDFC Bank का एचडीएफसी के साथ जो मर्जर हुआ है इस वजह से निफ्टी के अंदर जो टोटल वेट है इस ग्रुप का वो 14.43% हो जाएगा 13 जुलाई से। तो यहाँ पर एक चार्ट भी है then and now का। अभी तक यानी कि 12 जुलाई तक nifty 50 के अंदर रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो वेटेज था वो था 10.86 एंड HDFC Bank का जो वेटेज था वो था 8.59। इसके साथ में जो एचडीएफसी है इसका वेटेज था 5.93, लेकिन HDFC Bank and HDFC combine हो चुके हैं, तो इसीलिए 13 जुलाई से जो HDFC Bank का टोटल वेटेज हो जाएगा वो 14.43% का हो जाएगा। तो इसीलिए अगर आप निफ्टी में ट्रेडिंग करते हो तो HDFC Bank and Reliance Industries साथ ही साथ आईसीआईसीआई बैंक, इन तीनों को भी साथ में अच्छे से ट्रैक करना। इसके बाद अभी हम लोग bank nifty की बात कर लेते हैं। तो आप सभी ने वायरल पोस्ट तो देखी होगी जिसमें कहा गया है कि bank nifty के अंदर HDFC Bank का जो वेटेज है वो 52.40% का हो जाएगा। एंड इसके साथ अगर हम आईसीआईसीआई बैंक को भी मिला लें तो जो टोटल वेटेज होगा केवल इन दो स्टॉक्स का bank nifty के केस में वो 75% का हो जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल भी सच नहीं है। इस तरीके का कंसंट्रेशन रिस्क जो होता है उसको रोकने के लिए एनएसई ने ना वेट सीलिंग लगा रखा है। एक पर्टिकुलर सिंगल स्टॉक का जो वेट होगा bank nifty के केस में वो एनएसई के द्वारा 33% पे फिक्स है। आप 33% से ऊपर का किसी भी सिंगल स्टॉक के लिए वेटेज नहीं हो सकता। And 62% for the cumulative top three float stock and top के तीन स्टॉक्स का वेट मिला करके 62% से ऊपर नहीं होना चाहिए। तो bank nifty के केस में जो HDFC Bank का अभी तक वेट था वो 26.9 परसेंट था, लेकिन कल से 29.10% हो जाएगा। ये आप देख सकते हो यहाँ पर HDFC Bank का जो वेट था bank nifty के केस में वो 26.90% था, जो कि 13 जुलाई से 29.10% हो जाएगा। आईसीआईसीआई बैंक का 24.40% था, ये अभी 23.30% हो जाएगा। एसबीआई का 10.50 था, ये अभी घट करके 9.60% हो जाएगा। तो bank nifty के केस में आपके जो तीन टॉप बैंकिंग स्टॉक्स होंगे वो होंगे आपके HDFC bank, ICICI bank and State Bank of India. इन तीनों ही बैंक्स का जो परसेंटेज है bank nifty के केस में वो अभी तक 61.80% का था, लेकिन कल से इसका जो वेट है वो 62% के अप्रॉक्स हो जाएगा। So guys that's all in this video. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो के रिगार्डिंग या फिर स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग आपका कोई सवाल है आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलेंगे आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।